तो जितने भी मेरे 10th class के बच्चे हैं जल्दी से एक बारी class को join कर जाएं क्योंकि यह session आज बहुत ही important है ठीक है हम लोगों ने एक नया chapter start किया था उस chapter का part 1 हम कर चुके हैं आज हम part 2 करने वाले हैं ठीक है तो first flight app की जो book है उसका chapter number 7 है Glemses of India उसका part 1 याने की अब Baker from Goa जो आपका topic था वो previous lecture में cover हो चुका है तो उसमें हमने पूरा बढ़िया तरीके से वो पूरा portion पढ़ लिया उसकी practice भी कर लिया आज हम उसके text number 2 याने की part number 2 पर आ गया है ठीक है चालो तो सारे बच्चे एक बार जल्दी से जुड़ जाए तो हम लोग आपका CBSE term 2 का जो एक्जाम है उसकी साथ में तैयारी गरने वाले है बढ़िया सी तैयारी होगी जोश में तैयारी होगी अम मैं पहले ही बता दू बिटा कि आप लोगों का जैसे कि मैंने अभी अभी बताया कि chapter number 7 कौन सी बुक का first flight book का chapter number 7 जो है Glimpses of India है आपका Glimpses of India का मतलब क्या होता है भारत की जलक तो हम भारत की कुछ जलक देख रहे हैं पर किस प्रकार देख रहे हैं हम अलग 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 जगाओं के बारे में पढ़ रहे हैं सो पहला जो text था आपका वो था अब baker from Goa यानि कि हमने Goa और Goa में रहने वाले एक baker की और बहुत सारे bakers जो हैं उन सब के बारे में जाना उस जगह के बारे में जाना उस culture के बारे में जाना आज की class के अंदर हम आ चुके हैं हमारे second part पर हमारा जो सफर चला था हरा जिस सफर को हमने शुरू किया था साथ में Glimpses of India जिसके अंदर हम भारत की अलग-अल के अंदर हम कूर्ग के बारे में पढ़ने वाले हैं यह आपके Glimpses of India जो चाप्टर है उसका part number two है ठीक है so आज ही class में खूब मजा आने वाले हैं कूर्ग मैंने यह जब चाप्टर पढ़ा this chapter is so beautiful एक बहुत ही सुन्दर सी जगह के बारे में हमें इसमें पता चल रहा है और यह chapter जो है वो लिखा गया है लोकेश अब रोल के द्वारा so बेटा यह आपके यहाँ पर राइटर है ठीक है लोकेश अब रोल is your writer इस नाम को जरा अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि यह आ जाता है exams के अंदर ठीक है so this is asked यह आता है CBSE पूछ लेता है exam में कि अपन राइटर का नाम बताओ so kurgh chapter जो है chapter नहीं है बढ़ यह part है chapter का नाम glimpses of India है मैं लिख देती हूं आपर chapter का नाम है glimpses of India लेकिन उसके अंदर part 2 क्या है glimpses of India okay part number 2 क्या है इसका kurgh यह है और यह कहानी जो है यह लिख रहे है लोकेश अब रोल अब इस किस पूरे के प प्यारी प्यारी चीजें हमें जानने को मिलती है बड़ी प्यारी जगह है कूर्ग सो लोकेश अब रोल जो है ना वो इस पूरे के पूरे चाप्टर के अंदर हम लोगों को कूर्ग के बारे में बहुत डीटेल में बता रहे हैं कि यह जगह कहां है इस जगह की खासियत क्य है इस जगह की हिस्ट्री क्या है यहां के लोग कैसे हैं अगर आप यहां जाओगे तो आपको यहां पर क्या क्या देखने को मिलेगा क्या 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 करने को मिलेगा सारी चीजें हमें कूर्ग के बारे में बता रहे हैं और जिब चैप्टर रीड करोना तो ऐसा लगते है ज कि आप उसे रीड करोगे तो आपको फील आएगा कि सच में भई हम कूर्ग में वैठ हुए हैं सो आइ कांट वेट तो स्टार्ट इट जल्दी से इस चाप्टर को शुरू कर देते हैं हम लोग ठीक है बिटा चालो सो यहां ना एक बहुत ही अच्छी चीज हमें देखने को मिली कि कूर्ग की स्पेशालिटी लोकेश अब रोल ने स्टार्टिंग में बता दिये चैसे ही बुक के अंदर आपको कूर्ग चाप्टर का क्या मिलेगा बिटा कूर्ग चाप्टर का यह जो टॉपिक है हमारा चाप्टर है चाप्टर नंबर सेवें ठीक है मैं दुबारा बता दू ग्लिम्स ऑफ इंडिया में लिख भी देती हूँ यह आपका चाप्टर नंबर सेवें है ठीक है तो इस चैप्टर के इंदर part 2 जब आप कोफी के बारे में पढ़ते हो तो इसके नीचे एक लाइन आपको देखने को मिलती है कि कूर्ग इस कॉफी कंट्री भई कॉफी कंट्री बोलते है इसको यानि कि यहीं से हमें समझ में आ रहा है कि कुर्ग में कॉफी उगती है और लोग यहां पर कॉफी लवर्स हैं उनको तो मज़ा आने वाला है क्योंकि कूर्ग बहुत ही जादा फेमस है किसके लिए कॉफी के लिए अगर कभी आप लोग का ट्रिप बनेना कूर्ग जाने का सो वहां की कॉफी जरूर टेस्ट कीजेगा और इसको याद भी रखना बिटा ठीक है क्योंकि यहां पर न इस पूरे के पूरे चाप्टर के अंदर आपको कूर्ग के बारे में इतनी सारी चीजे पता चल रही हैं कि चीज जगह किस के लिए फेमस है यहां पर क्या क्या चीजें है किदर किदर आप जा सकते हो गूमने के लिए यहां काई थी हास के इतना कुछ आपको यहां पता चल रहा है कि कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है तो everything every detail क्या है is very important for you अगर हम exam point of view से देखें ठीक है तो सबसे पहली detail तो हमें यही पता चल रहे है कि कूर्ग भाई अपनी coffee के लिए बहुत famous है और famous for its rainforest and spices यानि कि अपने rainforest के लिए बहुत famous है और अपने मसाले अपने मसालों के लिए spices वो होते है न मसाले जो हम अपनी सबजियों में डालते है नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया यह सारी च आते हैं तो वहां की coffee जरूर देखनी है वहां के rainforest आपको जरूर देखने है ठीक है और आपको वहां के मसाले यानि की spices जरूर देखने है तो यह तीन चीज़ों देखनी है अब आधा तो कूर्ग हम इस chapter को पढ़ते पढ़ते ही घूम के आ जाएंगे ठीक है तो जल्दी से चाप्टर को शुरू कर ले हम लोग चालिए बिटा तो जल्दी से हम इस chapter को शुरू कर लेते हैं इस part को इस text number 2 को शुरू कर लेते हैं सो अब देखो किताब के अंदर बुक के अंदर आपको जो chapter दिया है वो एक flow में दे रखा है लेकिन मैंने आपके मैं exam की point of view से अगर आपको पढ़ा हूँ तो बेटा मैंने इस chapter को बाट दिया है अब पूरे chapter में बहुत सारे paragraph है paragraph number one paragraph number two paragraph number three लेकिन शुरूवात के जो paragraph है आपको और पहले के कुछ चंद paragraph के अंदर आपको पता चलेगा कि कूर्ग कहा स्थित है और यहां की features क्या है ठीक है यहां की खासियत क्या है इस जगह की चालो तो शुरू कर लेते हैं तो chapter कुछ इस तरीके से शुरू हो रहे है कि वो पहली लाइन में आपको बता रहे है क जिसका नाम है कूर्ग ठीक है और वो पते इतनी सुंदर है मतलब हमें यहीं से समझ में आ रहे है कि वो लोकेश अब रोल इस जगह के बारे में कि चिस तरीके से बात कर रहे हैं इस जगह को डिफाइन कर रहे हैं कि ऐसे मानों कि एक स्वर्ग का तुकड़ा जो है वो तैर पर आगया उस्वर कितनी सुंदर जगह तो हमारे जो राइटर है लोकेश अब रोल वो कह रहे है कूर्ग एक ऐसी जगह है जो कहां पर मिलेगी आपको मैसौर और मैंगलॉर के बीच में है यह जगह और ऐसा लगता है कि a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God यानि कि भगवान के क्या है kingdom से ए कूर्ग इतनी सुंदर जगह है मानो जमीन पर स्वर्ग उतराया इतनी प्यारी जगह है कूर्ग तो यह वह बोल रहे हैं कहा है वह इसकी लोकेशन याद रखनी है बचे लोकेशन कहा है उसकी मैसौर और मैंगलॉर के बीच में है यह जगह ठीक है एक्जाम के लिए बहुत कि किंग्डम में से एक छोटा सा तुकड़ा जो है वो धीरे धीरे से स्वर्ग का तैरता तैरता यहां जमीन पर आ गया है उड़ता उड़ता कहीं से बटकता बटकता जमीन पर आ गया इतना सुंदर है मतलब स्वर्ग का तुकड़ा लगता है वह ठीक है फिर उसके बाद तो बोल रहें कि ये जगह किसके लिए है, this land of rolling hills, यानि कि आपको यहां पर पहाड़ी पहाड़ दिखेंगे, तो कूर्गियानि कि किस से घिरा हुआ है, पहाडों से घिरा हुआ है, hill station है कि तरीके से hills हैं आपे बहुत सारे, और कैसा है, is inhabited by proud race of martial men, यानि कि यहां पर कौन रह है वोल रहे कि इतनी सुंदर जगा जो मैसर और मैंगलोर के बीच में है जिसको बोलते है कि बहुत्व मेंगला इल स्वर्ग यह आयानी की सिंदर जगा है और यह पहाड उसे घीरी कुई लाए रहती है और तो और यहां पर जंगली जानवर भी आपको बहुत देखने को मिलेंगे तो यानि कि हमें पहले पेराग्राफ के अंदर ही लोकेश अब रोल बता रहे हैं कि वही देखो जिस चाप्टर के बारे में तुम पढ़ने वाले हो जिस जगा के बारे में तुम प जो आ गया है यहां पर भगवान के राज्य में से कहीं से छूट कर हना दीरे-दीरे खिसकता खिसकता यहां पर आ गया हमारी प्रित्वी पर और क्या है और यह जगा ऐसी है कि आसपास पहाड़ी पहाड़ हैं और यहां पर रहते हैं आर्मी वाले लोग सुंदर-सुंदर और जंगली जानवर इसके बाद जो हैं लोकेश अबरोल बता रहे हैं कि भाई देखो कूर्ग इसका एक और नाम है कोड़गू क्या बोलते हैं कोड़गू इस नाम से भी इसको जाना जाता है तो आपको ना मैं यहां पर एक इंपोर्टन चीज बच्चे बताना चाहती और इसलों कि एक कंव्छन किस तरीक से क्रियेट होता है लाइफ में कांवय कोड़गू नाम का इस्तमाल कर लेंगे बच्चे को कोड़गू जो है हम लोग ना इस नाम पे ध्यानी नहीं देते हैं जब हम इस नाम पर ध्यान नहीं देते हैं, तो हम सोचते हैं कि ये कोडगू कौन सी जगा के बारे में बात हो रही है, तो जब question paper में कोडगू नाम लिख कर के आ जाएगा तो आप हो जाओगे confused की, यार ये कौन सा chapter है, ये कौन सी जगा है, इस बारे में तो पढ़ा ही नहीं आना चाहिए, कूर्ग का ही दूसरा नाम कोडगू है, तो अगर question कूर्ग नाम से आए तो भी समझ जाएगा, कोडगू नाम से आए तो भी समझ जाना कि कूर्ग की बात हो रही है, ठीक है, तो वो आगे बता रहे हैं कि कूर्ग या कोडगू, ये सबसे करनाटका का सबसे छोटा district है ठीक है, सबसे छोटा district है और evergreen rain forest, मसाले और coffee यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी, मतलब बहुत ही संदर से क्या देखने को मिल जाएगी, खुब सारे संदर संदर तुमको जंगल देखने को मिल जाएगे, तो मैं यहाँ पे मसाले ही, मसाले देखने को मिलेंगे and my most favorite thing आपको यहाँ देखने को मिलेंगे खुब सारी coffee, मतलब यह जगा ही coffee के लिए famous यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है जो production होता है, वो है यहाँ पर coffee की खेती बहुत ज़्यादा होती है मतलब यहाँ से हमें समझ में आ रहा है कि अगर यह चीजे, अगर यह पूरी जगा coffee की खेती के लिए famous है, मसालों के लिए famous है और अपने rainforest के लिए अगर यह जगा famous है तो यहाँ कि कितनी हरी-भरी जगा होगी मुदब यहां पर ظाहिर सी बाते कितनी हरी भरी जगा होगी, यहां जंगलों के लिए फेममस जगा है, कॉफी की भी क्या, कॉफी के भी प्लांटेशिन, तो जाहिर सी बात है, यह सारी चीज़ों तो पॉधव पेड़। पॉधड़ पी उगती हैं, कि खूब हरी बरी जगा होने वाली है तो ऐसे इमाजन करना ठीक है मैं बोल रही आप लोगों को कि हम जब चैप्टर पढ़ेंगे न तो ऐसा फील आएगा जैसे हम सच में कूर्ग घूम रहे हैं तो इमाजन करोंगे माला हम एक जगा पर जा चुके हैं जो की फेमस किस चीज के लिए आपको जंगल ही जंगल है और हमें बता चुके हैं लोकेश अब रोल की वह कैसी जगाए वह पहाडों से घीरी हुई है हिल से घीरी हुई है सुंदर-सुंदर ओरते रहती हैं हम आपपर बहूत सारे आपको जानवर देखने को मेलेंगे जंगली जाणवर देखने Green Rain Forest यानि कि सदाबहार हमेशा चिके Rain Forest का अब वोल रहे हैं कि जो Rain Forest है यहां पे सबसे important part 30% of this district यानि कि अगर यह district इतना बड़ा है बिटा तो उसका 30% किस से घिरा पड़ा है 30% तो केवल rain forest ही है यानि कि यह वैसे भी छोटी सी जगा है लिखा हुआ है यहां पे करनाटका का सबसे छोटा district है और उसका भी 30 प्रतिशत area तो केवल जंगलों से बरा पड़ा है निकि कि कितनी greenery होगी वहां की हवा कितनी ताजी होगी सोचकर ही लगता है कि वही rain forest ही rain forest जान कि यह कही ना कहीं क्या है यह स्वर्ग का तुकड़ा ही है जहां पे इतनी greenery है 30% सो इस amount को मत भूलिएगा बेटा कि यह कितना परसेंट area कूर्ग का या कोडगू का कोडगू का कितना परसेंट area covered है evergreen rain forest से 30% area कोडगू का यानि कि कोडगू कूर्ग का 30% area जो है वह covered है evergreen rain forest से ठीक है अब वह बोल रहें कि यहां पर ना वैसे तो मॉन्सून के टाइम पर सबसे जादा बारिश होती है और देखो जायर सी बात है rain forest यानि की बारिश तो होगी और सदा बहार evergreen rain forest है coffee की plantations है मसाले इन तीन चीजों के लिए कूर्ग जाना जाता है अब यहां पर 30% area भी जंगलों से बढ़ा पड़ा है यानि की evergreen rain forest से तो जब यहां बारिश होती है ना जब यहां बरसात का मौसम होता है जब मौनसून आता है यहां पर तो खूब बारिश होती है तो यहां पर ना जो लोग है जो घूमने फिरने आते हैं वो इतना नहीं आते क्यूंकि ब अपने घर से भर-बर के आ जाते कि चलो भई सुन्दर सी जगा कूर्ग गूमने जाएंगे वो किस मौसम में घूमने आते हैं सेप्टेंबर के महीने से लेकर के मार्च के महीने में आपको यहां पर बहुत सारे लोगों की भीड दिखेगी तो सबसे जादा लोग सबसे जा और इस वाले पेच पे हमने बहुत important चीजे पढ़ ली हैं क्या पढ़ ली है जल्दी से quickly revise कर लेते हैं सबसे पहली चीज यह कि कूर्ग तीन चीजों के लिए famous है किस के लिए coffee सबसे वहली बात दूसरा अपने evergreen rainforest और तीसरा अपने मसाले ठीक है फिर हमने देखा कूर्ग क तुकड़ा बहते बहते आ गया है जमीन पर इतनी सुन्दर भी है फिर वो बोल रहें कि 30% 30% जो इस चो और यह सबसे हाँ एक और चीज़ के सबसे करनाटका का सबसे चोटा डिस्रिक्ट है और उसका भी 30% एरिया evergreen rainforest से भरा हुआ है monster के टाइम पर यहाँ पर जाधर लोग नहीं आते क्योंकि बहुत बारिश होती है लोग कब आते हैं यहाँ पर लोग आते हैं September से March के महीने के बीच में यह सबसे सुहाना माउसम होता है यहां पर भर भर के लोग आते हैं घूमने के लिए कूर्ग, ठीक है, सभी को इतना समझ में आ गया है, हमें location पता चल चुके है, कूर्ग की, हमें यहां की सबसे जादा अच्छे features पता चल चुके है, कि यह जगा जानी किसले जाती है, यह जगा famous किसले है, यह हमें पता चल ग कूर्ग कहां पर है, कोडगू, कूर्ग यह कोडगू, कुछ भी कहलो, दोनों नाम से जाना चाहता है, यह कहां पर है, चल यह जल्दी से comment section में type करके बताओ, यह जगा कहां पर है, अभी अभी हमने पढ़ा है, तो इतनी जल्दी तो दिमांग से नहीं निकलना चाहिए, हन चलो, डन है, खताम, question number one, आज आते है, question number two पे, the main crop of कूर्ग, क्या है, सबसे main crop, कूर्ग की, अब भी मैंने बताया था, हिंट भी दे दिती हूँ एक, मेरी favorite चीज है, और कही ना कही शायद बहुत से बच्चे भी comment section में बता चुके होंगे, उनकी भी favorite चीज है, क्या है, main crop of कूर्ग, जल्दी से answer करो, ठीक है, हो गया, कर लिया, done है, check कर लेते answers, so कहा है भई, कूर्ग कहा स्थे थे, माइसोर और मैंगलोर के बीच में, अना करनाटका की सबसे छोटी district, लिख दो यहाँ पर answer में, कहा है, माइसोर और मैंगलोर के बीच में, करनाटका की सबसे चुके होंगे, कॉमेंट सेक्शन के अंदर, माम कॉफी, माम कॉफी, माम कॉफी, माम कॉफी, हाँ, तो भूलना नहीं है, हमारे भारत में सबसे अच्छी एरिया, जहां पर सबसे अच्छी कॉफी मिलती हो, वो कूर्ग में मिलती है, क्योंकि यह जगा ही उसके लिए famous, और कॉफी की खुश्बू से ही, ठीक है, तो हमने इसकी location के बारे में, इसके features के बारे में पढ़ लिया है, अब आगे जब आप chapter पढ़ते हो ना, तो लोकेश अब रोल यहां पर बता रहे हैं कूर्ग की history, कि यहां पर कूर्ग का इतिहास कहां से है, कूर्ग में रहने वाले क्या इतिहास है, तो अब हमें आगे जब हम chapter पढ़ते हैं, तो यहां का इतिहास पढ़ने को मिलता है, तो वो बता रहे हैं कि देखो, तो fiercely independent यानि की बहुत जादा, आत्म निर्भर लोग जो है, fiercely यानि की कट्टर तौर पे, बहुत तगड़े तौर पे, जो independent, मतलब कि किसी पर भरोसा तो करते हैं, इंडिबिंडिन का मतलब है कि किसी पर निर्भर नी होते हैं, कि हमारे लिए कोई और कर देखो, किसी पर dependent नहीं है, आत्म निर्भर इंसान हैं यांके, तो जितने भी यहां के बहुत तगड़े तौर पे आत्म निर्भर लोग हैं वो सारे के स सारे माने जाते हैं कि इनका कोई ना कोई रिष्टा है किस से ग्रीक या एरबिक लोगों के साथ माना जाता है कि उनके क्या है यह उनके वंशज हैं ग्रीक और एरबिक लोगों के वंशज है यह कूर्ग के लोग ठीक है कूर्गी पीपल कूर्गी ठीक है कूर्गी लोग जो ह किया आत्म निरबर निरबर नियुक्ते अपना काम अपना स्वयंosit करनेवाले इन-डीपेंडेन्ट लोग जो है इनको बोलतें कि इनका काही न कही जड़ा हुआ है ग्रीक लोगों के साथ या फिर अरबिक लोगों के साथ अब क्यूं कहते हैं इस के बीछ कहानी है अब इस कहानी को ध्यान से समझना क्योंकि अपने इस कहानी को ध्यान से समझ लिया तो आप ना इन इस जगा का कही न कही कल्चर समझ जाओगे और आप इस जगा का कही न कही इस जगा के लोगों को समझ जाओगे बहुत सी चीज़े समझ मैंगी और साथी साथ अरबिक लोगों के साथ यह ग्रीक लोगों के साथ तो इसके पीछे की कहानी है ऐसा इसले कहते हैं मतलब की कूर्ग के लोगों का कूर्गी लोगों का जो है कही ना कहीं कोई पुराना रिष्टा है अरबिक या ग्रीक लोगों के साथ इस ऐसा इसले कहा जाता है क्योंकि पु चलते चलते क्या हुआ वो साउथ आ गई यानि की कूर्ग की तरफ तरफ चलते चलते अलेग्जेंडर की सेना लिए सिकंदर उनकी सेना आ गई और वहां आकर कि वह सेटल वोगी। और क्या हुआ फिर उनके लिए वापिस लोटना मुश्किल हो गया कहानी है यहां के लोग मानते हैं ऐसी कहानी है कि एलेक्जेंडर की सेना जो थी उसका एक हिस्सा कुछ लोग एलेक्जेंडर की सेना की कुछ लोग ऐसे चलते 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 हना तटके किनारे किनारे तटके कि लोगों से कर ली शादी, ठीक है, सिकंदर की, एलेक्जांडर की जो सेना थी, ठीक है, दुबारा से समझ लो, कहानी क्या है, ध्यान से सुनना, एलेक्जांडर की जो सेना थी, उसकी सेना के कुछ लोग, हमारे तट के, हमारे कोस्टल एरिया के, सहारे, सहारे, किनारे, किनारे पर चलते चलते आए कूर्ग में कूर्ग में आकर वो रुप गए तो फिर ना ऐसा मतलब महौल हो गया कि उनके वापस जाना मुश्किल हो गया तो उन्होंने ने वही पर अपनी जिंदगी शुरू कर लिए और कूर्ग के जो आसपास के लोग ते उनी से शादी वादी कर ली उन्हीं से शादी करके वो लोग वहीं पर सेटल हो गए और यह चीज ना यह चीज पते क्या यह चीज उनके कल्चर में भी दिखती है कि कूर्ग के लोगों का जो कल्चर है उनका जो मार्शियल ट्रेडिशन हैं हना उनके जो रीती रिवाज हैं उनके रीती रिवाजों में उनके शादी बिया करने के जो क्या होते हैं जो रीती रिवाज हैं उनका रिलिजिस धार्मिक रीती रिवाजों में मतलब हर चीजों में कहीं ना कहीं जलक आती है इस बात की ठीक है क् तो हिंदू जो हमारा असलित में जो हमारा हिंदू धर्म कहता है ना कि पूजा के रिती रिवाजों में कुछ ऐसा होना चाहिए धार्मिक रिती रिवाजों में ये करते हैं हिंदू लोग तो वो जो मेंस्ट्रीम जो हर तरफ हमें दिखने को मिलता है कि हम लोग शादिया होत होती है हर तरफ आप चले जाओगे तो अधिकतर हिंदु धर्म के हिसाब से एक तरीके की होती ना हम देखते हैं शादिया हो रही होती है उनके धार्मिक जो रीतिरिवाज है वो भी अलग होते हैं लेकिन यहां आपको अलग देखने को मिलेगा तो यह इसलिए बोलते हैं क्य है ठीक है ओपर से उपर इनके शादी रीति रिवाज है तो यह जो रीती रैवाज है जैसे असल में हिन्दुधर्म में होते नहीं है उससे बहुत अलग हैं तो यह इस वज़ो इनुक्त कही ना कही जो relation है वो Greek लोगों के साथ है वो Arab के लोगों के साथ है क्योंकि कहानी भी मानी जाती है कि भाई एक बारी सिकंदर की जो या Alexander की जो आर्मी थी उसके कुछ लोग दीरे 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 ऐसे चलते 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 आगए कूर्ग में रुक गए फिर वही पर सेटल हो गए उनके लिए वापिस जाना भी मुश्किल हो गया तो उन्होंने वही पर आपस में शादी कर ली तो जाहिर सी बात है बिटा जब कुछ लोग कुछ नए लोग आकर के वहां पर रुके तो उनका बहुत सा कल्चर जो है उसका प्रभाफ पड़ा होगा कूर्ग के लोगों के उपर हना अब हमारे उपर जब किसने राज किया था हमारे उपर जब अंग्रेजों ने राज किया तो हमारे उपर भी तो काफी प्रभाफ पड़ा हमारे बीच में भारतियों के बीच में जब अंग्रेज आकर के रुके तो तो हम लोगों ने भी इसे बहुत सी चीजै सीखी उन लोगों ने भी लोगों से लेफिए उनके उपपर हमारा dhra 19需 नेता ना तो कहीं ना कहीं हम उन के रीतिरिवाजों को अपना लिया और वो रीतिरिवाजों के स्टाइल में जैसे उनके रीतिरिवाज है उसमें दिखता भी है कि हिंदू धर्म के हिसाब से काफी अलग रीतिरिवाज है उनके हना तो यह चीज भी है और सबसे बड़ी चीज जो इस चीज का प्रूफ है कि भ देखो है देखो दिए आरब ग्रीक के साथ यह इस ले इतनी जादा क्या है यह च्क? पर इस ब्रेश काशी है? ब्लाक कोड है, घिक के उसके ओपने यह बैल बादी हुई है है ना और यह बेल्ट कैसी कड्याइद future कि इसके उपर सो यह जो ब्लाक कलर का इतना बड़ा सा कोट है इसके उपर रेड कलर की जो बैल्ट है यह सेम जो है ना यह क्या है इसको यहां पर कोट डवू लोग पहनते हैं ठीक है कूर्ग के लोगों को कोट डवू भी बोलते हैं सो कूर्ग में रहने वाले लोगों को कोट डवूस भी बोलते हैं ठीक है इतना याद रखेगा बिटा यह फिर से इंपोर्टेंट चीज है एक्जाम के हिसाब से भी बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है देखो यह आपर the theory of Arab origin draws support from the long black coat with an embroidered waist belt जो लंबा सा black color का कोट यह लोग जो पहनते हैं और उसके साथ यह black color के कोट के उपर यह जो लाल से रंका इनोंने इन अंकल ने पहन रखा है ना एक waist belt अना कमर के उपर यह बिल्ट सी बांध रखी है यह तो यह पूरी जो ड्रेस है black coat और यह जो अपनी कमर पे belt बांध रखी है यह पूरी कोट ड्रेस पहनी जाती है कोट डवो लोगों के द्वारा कोट डवो लोग कौन है कोट डवो लोग लोग है कोट डगू कोट डगू यानि की क्या चलिए से बताओ कोट डगू यानि की क्या टेस्स लिलते तुमारा अभी बताए जाना कूर्ग का दूसरा नाम है कोट डग तो यहां के कूर्गी बोल लो या फिर कोड़वू बोल लो ठीक है अब कूर्ग के दो दो नाम है हना कूर्ग और कोड़गू तो यहां के लोगों को कूर्गी या कोड़वू पीपल कहते हैं तो इसको ध्यान रखना तो यह ड्रेस जो कोड़वू के लोग यानि की कूर्ग क लोग जो पहनते हैं इसको ये लोग बोलते है कुपिया इस ड्रेस का नाम क्या रखा है इस ड्रेस का नाम रखा हुआ है कुपिया के यू पी पी आई ए बिटा इसको ध्यान दीना ये है बहुत इंपोर्टेंट ये इनके कल्चर ये इनके ट्रेडिशन के बारे में हमें बता पूरा पूरा paragraph यह पूरी पूरी कहानी जो मैं आपको बता रही हूझ हो यह सबसे ज्यादा very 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 important है अगर इस chapter से कुछ यह पूरी के पूरे टेक्स्ट ट्न से अगर कोई question आने का चांस है तो ज्श्यादा इस question आने के chances हैं अगर कोई question आ सकता है इस वाले टॉपिक से तो जब से ज़ादा है कि यही क्वेशन आ सकता है ठीक है यह पूरी कहानी के भाई आप बता दीजिए जरा कि किस प्रकार आप यह मान के कहते हो कि भाई इन लोगों का रिष्टा कुछ ना कुछ अरब या ग्रीक लोगों के साथ है तो आपको प पर क्या कर ली लोगों से लोकल लोगों से शादी कर ली अब लोकल लोगों के काम करने के रिती रिवाज जो है जैसे की शादी जैसे की कोई फंक्षन धार्मिक रिती रिवाजों में पता चलता है क्योंकि उनके रिती रिवाज असलियत में हिंदू धर्म के हिसाब से सपोर्ट होता है उसके ओपर कमर पेहनते हैं एक बेल्ट इसका नाम रखा है इन्होंने कुपिया और असल में यह सेम ड्रेस जो है ना वो अरब और कर्ड के दुआरा पहनी जाती है उसका नाम उन्होंने रखा है कुफिया नाम भी लगबग सेम सेम है और सेम ड्रेस जो है व इसके वजह से हम और जादा मानते हैं कि पक्का कुछ ना कुछ तो है पक्का इनका कोई ना कोई तो क्या है इनका कोई ना कोई तो पुराना रिष्टा जाता है कोई ना कोई तो इनके क्या है कोई ना कोई तो लिंक है इनका ग्रीक लोगों के साथ कोई ना कोई तो लिंक है इसे कुपिया बोलते हैं, तो नाम भी लगभग सेम है, ड्रेस भी सेम है, तो इस वजह से कहते हैं कि इनका इतिहास कही ना कही जुड़ा हुआ है, अरबिया ग्रीक के साथ, ये कहानी सभी को समझ में आई, ये कहानी बिटा बहुत important है, इसको ना तुम लोग मतलब जितना mark क कुछ आता है, तो ये आने के सबस्यादा chances हैं, ये जरूरी है, क्योंकि कूर्ग का पूरा इतिहास यहां से आता है, मतलब वहां के लोग ना सच में बहुत सी जो चीजें हैं, उनका करने का तरीका अलग है, ठीक है, हिंदु धर्म में हम जैसे काम करते हैं, वो बहुत हैं, दूसरा की कोई न कोई रिष्था इनका अरब के साथ भी है, क्योंकि इनक Key Dress को देख कर भी पता चल जाता है, same Dress अरब और ग्रीक के लोग भी पहनते हैं, और वो लोग कुपिया बोलते हैं, तो लोग कुपिया बोलते हैं, तो question आ सकता है कि कुपिया क्या है तो आपको पता होना चाहिए कुपिया क्या है black color का long coat और embroidered belt waist belt कमर की belt ठीक है यह है कुपिया तो अलग-अलग questions यहां से बन सकते हैं अगर कहानी अच्छे से पता है तो question का answer पता है ठीक है सो इसको ध्यान से समझना अब आगे क्या बात हो रही है अब आगे जो हमारे writer है location अब रोल आगे बताते हैं यहां की देखो history भी हो गए उन्होंने बता दिया यह जगा की location क्या है वो location इस जगे यह जगा famous किसले है की features क्या है वह features भी बता चुके है अब इस जगा की history क्या है उन्होंने history भी बता दि कि यहां के लोगों का इतिहास कहां से आता है ठीक hydraulining the Airlines के बारे में भी हम बात करने वाले तो लोकेश अबरोल ना यहां के लोगों के एक खासियत बताते हैं कि यहां के लोग जो है वो अपने आदर सतकार के लिए बहुत माने जाते हैं वही उनका मलब बहुत ही तारीफ कर रहे हैं यहां पर देखा जाये तो हमारे जो लोकेश अबरोल हैं जो राइ दूसरी वो तारीफ कर रहे है उन लोगों की ऐसे के लोगों ऑपने ग साहस के लिए बहुत हैं नहीं मतलब कोर्ग के लोग एक मोका नहीं छोडते हैं अपने भाईयों की अपने पिताओं की ठीकल अपने लोगों की momento की कहानी शुनाने मरी नहीं कहानिया सुनाते हैं वो पुरानी कहानिया उनके साहस की हना यहां देखो tales of valor valor का मतलब है साहस bravery ठीक है जो की related है उनके बेटों से उनके पिताओं से तो यानि की यहां पर न और एक और चीज यहां पर दूसरी बात कि मतलब यहां की लोग जो है आपको हर घर में आपको एक इंसान आर्मी में मिल जाएगा हर घर में आपको या तो जो लड़का है ठीक है बेटा है यह जो पिता है वह आपको आर्मी के मिल जाएंगे मतलब यहां के लोग जो इना दिक्तर कहां जाते हैं यहां के लोग मतलब आप कहां है उस जगा की खासित क्या है उस जगा का इतिहास क्या है लेकिन अब यहां के लोगों की बात करें, तो यहां के लोग एक तो अपने अतिती देवो भवा, मलब इसमें मानते हैं, लोगों का बहुत ध्यान रखते हैं, आदर सत्कार करते हैं, दूसरा, साहसी बहुत है, they are very brave, हर गर में आपको एक जवान, एक सैनिक मिल जाएगा भई या तो पिता, या तो फिर जो है, बेटा, ठीक है, साहसी कहानिया हैं, हर घर में, हर एक इनसान के पास, अपने बेटों की या अपने पिताओं की, ठीक है, दूसरी चीज़ यहां पर देखो, की कूर्ग रेजिमेंट is one of the most decorated in Indian आर्मी, इंडियन आर्मी में भारत की जितनी भी हमारी पूरी सेना है, उसमें सबसे जादा सम्मानित जो तुकडी है, वो है कूर्ग की, कूर्ग की आर्मी, कूर्ग रेजिमेंट जो है, यानि की भारत की सेना की जितनी भी अलग-अलग तुकडिया होती है, हर एक एरिया के अलग-अलग रेजिमेंट होते हैं, जयह oveर संवान इस तो अपने के अमींद लोग network फेलाफ देश को ले कर के बहुत जादा भो कि यहां के अलगिए इस पोरी तुपडी को corresponds army में सबसे best और सबसे one of the best कि मलब जितने भी हमारी पूरी इंडियन army है उसमें से सबसे जादा जो strong के hello और सब जादा सम्मानित जो तुकडी है वो कूर्ग की है कूर्ग रेजिमेंट most decorated decorated यानि की होता निये stars लग जाते सबसे जादा कूर्ग रेजिमेंट में आपको वीर जवान देखने को मिल जाएंगे ठीक है दूसरी वो बोल रहे हैं कि सबसे important बात जो आपको याद रखनी है ठीक है वो कह रहे हैं कि सबसे पहला जो first chief of the Indian army हमारी Indian army के जो सबसे पहले chief थे ना जिनका नाम था General के रियापा वो भी एक कूरगी ही थे तो यहीं से हमें पता चलता है इन लोगों के बारे में यहां के पूरा जो paragraph है बिटा उनको इस पूरे paragraph में लोकेश अब रोल हमें यहां के लोगों के बारे में बता रहे हैं कि यहां के लोग कितने जोशीले हैं यहां के लोग कितने जादा अपने मतलब आप कह सकते हो कि कितने जादा उनके अंदर कितना जोश है किते जादा पेट्रियोटिक है देश भक्त है यहां की यहां के आर्मी जो है मतलब इधर के रेजिमिंट के जितने भी लोग है कूर्गी रेजिमिंट जो है वो वैसे भी इंडियन आर्मी में अलग ही उसको सम्मान दिया जाता है यह के अधिकतर लोग जो है उन सभी हर घर में आपको जो है एक इंजान मिल जाएगा जो आर्मी के अंदर है हना तो यहां के लोगों की खासियत बता रहे होगे यहां के लोग कितने अच्छे और दूसरी बात वो बोल रहे हैं कि हमारे पूरा मलब इस से इस लाइन से अपने लोगों निकलते हैं आप कहा सकते हो कि जो भूमी है जो ज़ो जमीन है यह किन पैदा करती है जवानों को ठीक है आप देखो और सबसे कास बात बोल रहे हैं कि कोड़ वू जो है कॉड़ वू सकौन दुबारा से मैं बता रही हूं कूर्गी लोगों का ही नाम है कोड़ केवल हमने कोड़गू लोगों को याने की कूरगी लोगों को दे रखे क्योंकि कही ना कहीं हमें पता चलता है ना कहीं ना कहीं हमें इन लोगों के उपर भरोसा है कहीं ना कहीं हमें पता है कि यहां के लोग जो हैं वह बहुत अलग हैं बाकियों से यहां के जो लोग हैं इन या तो पिता हर घर में सैनिक मिल जाएगा हर एक इंसान के पास यहां पर अपने बेटे की अपने पिता की कोई साहसी कहानी सुनाने के लिए होती है तो यहां पर हर घर में क्या है हर घर में जवान है हर घर में सैनिक है यहां की आर्मी जो है वो अपने आप में फेमस है क्यों और दूसरी बात कि यही से हमें समझ मां आ जाते हैं कि भाई जब इतना कुछ किया है तो कोड़वू लोगों को ना भारत की सरकार ने बोल रखा है कि आप ना अपने घर में बिना लाइसेंस के भी हतियार रख सकते हो हमें आप में बरूसा है कि आप लोग इतना बना इनके इतना जो है अपने देश के प्रती जोश है आया समझ में तो यह पूरा पेराग्राफ जो है ना बट्चे यह पूरा पेराग्राफ कूर्ग के लोगों के बारे में है कूर्ग के लोगों की खासियत के बारे में है कूर्ग के लोगों के बारे में आपको बता रहा है कि वहा को रहे है कि स्वर्ग है पहारों से घीरी पढ़ी है रयेंव फॉररेस्ट के लिए फैमस है मसालू के लिए फैमस है कॉफी करनाटिक का डिस्ट्रोट्ड लेकिन उसमें 30% एरिया ग्री भरा पड़ा है क्यों कौन कावर SMS कवर कर रहा है असका इत्माँני का लोगों का culture बहुत अलग है क्योंकि इतिहास में क्या है कहीना-कहीं Alexander की आर्मी से जुड़ा हुआ है Itihaas, दूसरी बात कहीना-कहीं इतिहास अरब या Greeks लोगों से जुड़ा है क्योंकि इनके इनका पूरा culture अलग है, इनका पहनावा अलग है और पहनावा सेम कैसा है जो ये कुपिया पहनते हैं जो ये ड्रेस ब्लाक कलर की और कोट और ये कमर के उपर ये जो बेल्ट बांथते हैं वो सेम कही न कहीं कैसा है जैसा अरब लोग पहनते हैं अरब उसको कुफिया कहते हैं ये कुपिया कहते हैं मतलब जगा अपने आप मे एक बहुत ही प्यारी चीज़ है मतलब आप वहां जाओगे तो आखों से तो सुन्दरता देखने को मिलेगी ही मिलेगी आप लोगों को वहां पर लोगों के अंदर भी बहुत ही अच्छा आदर सत्कार आदर भाव देखने को मिलेगा ठीके बच्चे चालो सो इसके आगे हम याँ अब इतक सभी को सारी कहानी पूरा Chapter या तक Clear है आगे बर जाते हैं COB सी यहाँ पर वह बोहुत है कि आपको ना लोगों के सिवा सिवा इसके इतिहां के सिवा अब वह बता रहे हैं कि यहां पर ये जगा के और मतलब इस जगा के फीचर के बारे मिलेगा यहाँ और क् देखो सबसे पहली बात यहां पर कावेरी नदी है ठीक है जिसको पानी कहां से मिलता है जिसको पानी मिलता है कूर्ग के पहाडों और जंगलों में से यानि की कूर्ग के पहाडों में से और जंगलों में से निकलती आ रही है बहती आ रही है एक नदी जिसका नाम है कावेरी सो यह important है बच्चे यह बहुत ही जादा important है सीधा-सीधा question MCQ में भी आ सकता है और आपको बोल सकते हैं कूर्ग के geographical location के बारे में और geography के बारे में कुछ बताओ तो आपको पता होना चीए कि इसका geographical location क्या है कि माईसूर और मैंगलॉर के बीच में है करनाटका का सबसे छोटा district है यहाँ पर कूर्ग के पहाडों में से जंगलों में से बह रही है एक नदी जिसका नाम कावीरी है ठीक है और दूसरा क्या बोल रहे हैं वो वो बोल रहे हैं आपको kingfishers देखने को मिलेंगे यहाँ पर यह होती है kingfishers ठीक है ऐसी सुन्दर सी birds फिर वो बोल रहे हैं आपको गिलहरियां आपको छुटी-छुटी क्यूट सी गिलहरियां देखने को मिलेंगे यह देखो आपको elephants देखने को मिलेंगे और सबसे प्यारी बात पता है क्या mahots यानि कि elephants को ना इनके वो होते ना elephants को चलाने वाले वो जो इनके साथ रहते हैं ठीक है वो इनको निलाते हुए दिखेंगे मतलब वो आपको दिख जाएंगे कि वो क्या कर रहे हैं महावत जिसको हम बोलते हैं वो क्या कर रहे हैं जो elephants को चलाने वाले elephants का ध्यान रखने ठीक है तो आपको ना इस कावेरी नदी जो है जो कावेरी नदी कूर्ग के पहाडों में से बह रही है उनके जंगलों में से बह रही है उस नदी के अंदर नदी का पानी ताजा पानी होता है यह पता है ना आप सभी को नदी का पानी ताजा पानी होता है वो खारा पानी नह कि जो महावत हैं वो क्या कर रहे हैं वो अपने हाथियों को निला रहे हैं मलब नजारा इतना सुन्दर होगा यह सारी चीज़े आप लोगों को देखने को मिलेगी उसके अलावा वो बोल रहे हैं कि यहां पर करने के लिए बहुत सी चीज़ें आप अलग-अलग activities कर रहे हैं जो अपनी जिंदिगी में बहुती बोरिंग सा इंसान है वह बोरिंग इंसान भी यहां आ करके एकड़म एक्साइटमेंट से भर जाएगा और वह बहुत active हो जाएगा यहां पर को इंसान आ जाएगा वह जगह इतनी सुन्दर है पहले तो सुन्दरता देखकर के पागल हो बढ़ा एक ऐसी नोखीलीसी नाओ को आप चक्कुस ऐसे चलाते हो पिर आपको river rafting करने को मिलेगी ठीक है फिर आपको रैपलिंग करने को मिलेगी जिसमें ऐसे रसी से लककर पहाड से नीचे बोड़ते हो आपको रॉक क्लाइंबिंग करने को मिलेगी आपको यहां पर mountain लोग तो लोग अच्छे इतिहास इतना इंट्रस्टिंग उसके अलावा यहां का यहां पर करने को कितना कुछ है यहां पर जानवर कितने मदलब आप नीचर के पास आ जाओगे जानवर इतने सारे देखने को मिलेंगे सो हर चीज है यहां पर और सबसे अच्छी चीज जो यहां पर देखने को मिलती है ठीक है वो आपको बोल रहे हैं कि आप जब क्या करोगी दा क्लाइम टू ब्रह्मगिरी हिल्स ब्रिंग यू इंटू पैनॉर्मिक व्यू ओफ दे इंटायर मिस्टी लांड्सकेप ऑफ कूर् ब्रह्मगिरी का जो पहाड है अगर आप उस पर चड़ करके जाते हो तो उस पहाड की चोटी पे जाके आपको जो नजारा देखने को मिलेगा जो क्या है जो हलकी हलकी धुंद से हलके हलके कोहरे से ऐसे पूर आपनौर में क्या होता है बिटा ऐसे 360 डिग्री 360 डिग्री का जो आपको सुन्दर व्यू देखने को मिलेगा मतलब वाओ सोच करके इतने एक्साइटिंग लग रहा है कि ऐसा कुछ कि वही आप मतलब ऐसे ब्रह्मगिरी हिल्स को चड़ने के बाद आप चड़के ब्रह्मगिरी पहाडों पे चड़कर के जाओगे चोटी पे कि आप अपने चारों और जब अपनी नजर गुमाओगे वो जो नजारा है कि पहाड है वो घिरे हुए हैं धुन्द से कोहरे से हलका हलका बादल आ गया है पहाडों पर तो वो जो आपको देखने को मिलेगा वो तो एक अलगी सुन्दरता होगी ठीक है फिर वो बोल रहे ह कि अगर आप थोड़ा सा और आगे जाते हो तो आपको क्या मिलेगा और वॉक अक्रॉस दर रोप ब्रिज यानि की रसी से बना हुआ एक ब्रिज है अगर आप उससे चल करके उस पार जाते हो ठीक है रसी के ब्रिज पे से चल करके उस पार जाते हो तो दे शिक्स्टी फोर acre land of Nisar Gadhama, अगर आप रसी का एक bridge बना हुआ है, रसी का bridge को पार करकि अगर आप दूसरे तरफ जाते हो, तो आपको 64 acre का एक land मिलेगा, 64 acre का आपको एक land मिलेगा, एक जमीन है जिसका नाम है Nisar Gadhama, उआ अलग ही सुन्दर है, अलग ही, Nisar Gadhama अलग ही सुन्दर है सु बच्छे आपको याद रखना पढ़ेगा कि अगर आपको । थी 6 इस दिगरी वाला विडेखना है तो पहाड चड़ना पड़ेगा ब्रह्मागिरी हिल्स और और आप अगर रसी काब आप देख रहे हैं इमाजन कर सकते हैं कि हम अभी अभी इमाजन करके देखो कि हम अभी अभी ऐसे पहार चड़के गया है निसार गद्धमा की तरफ जा रहे हैं तो अभी अभी हमने कौन सा पहार चड़ा है हम ब्रह्मगिरी पहार चड़के गया है चोटी पे अपने आप में सुन्दर है अब वो बोल रहे हैं कि वहां पर क्या मिलेगा आपको वहां पर आपको मिलेगा Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby by Lakoop is a bonus वहां जब आप पार करके निसार गद्रमा पहुशते हों तब आप किसमें टकरा जाओगे तब आप Buddhist monks जैसे हमारे Hindu's के पंडितों को हम बोलते है न पंडित जी वैसे उसमें क्या होता है हम अगर Christianity में बात करें उस धर्में जो संत होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं Fathers हना तो बुद्धिस्ट लोगों की जो संत होते हैं उनको बोला जाते हैं मॉंक जो क्या करते हैं जो इस तरीकी के कुछ कपड़े पहनते हैं संत लोगों को ठीक है महात्मा संत ये मान लो उनको हम मॉंक बोलते हैं तो के जब आप जिब उस निसार गृद्धमा की और जाओगे न तो आप टकरा जाओगे लेकिन से Buddhist monks से और वो कहा है और फिर आपको पजा चलेगा कि वहीं पे पास में इंडिया की सबसे बड़ी हना India's largest Tibetan settlement वहां पे इंडिया की सबसे बड़ी Tibetan बसावट आपको मिलेगी कहा है जो की जो की बाईलकूब के पास में ही है वो तो फिर plus point है माद इतना कुछ देखते च तो इतना सुन्दर व्यू देखने को मिला फिर हम रसी को पार करके पहुँचे तो 64 एकर का लैंड मिला निसार गधमा वो सुन्दर था पिर थोड़ा आ गए तो हमने देखा कि moggs मिल गए हमको संथ महात्मा फिर हम थोड़ा सा आगे गए तो बाई लकूप के पास में, नियर बाई बाई लकूप, बाई लकूप के पास में हमें क्या देखने को मिला, हमें भारत की सबसे बड़ी तिबतन बसावत देखने को मिली, यह सारी चीज़े इतनी सुन्दर होंगी, और फिर वो बोल रहे हैं, the monks, वो जो संत वगेरा होते हैं, इन रेड, ओक्रे, और यलो रोब्स, जो इस तरीके के कपडों में होते हैं, ठीके, are amongst the many surprises, यह बहुत सारे surprises में से एक हैं, जो की आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, सो बिटा यहाँ देख रहे हो, मतलब मिर को तो लग रहे हैं कि जल्दी से जल्दी अब हमें इन चैप्टर खतम करने के बाद जाना चीए, कूर्ग, एक बारी कूर्ग का चक्कर लगा के आना चीए, क्योंकि वहाँ बहुत कुछ है देखने को, मतलब location से लेकर के जगा, famous बहुत प्यारी चीजों के लिए, मसाले, कॉफी, जंगल, जानवर, यह देखो इतनी बड़ी तिबबत की, सबसे बड़ी तिबबत इन बसावत यहाँ पे है, पहारों पे चड़ करके जाओगे, तो नदियां बह रही हैं, जानवर देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे इतन जाना जुनतर है, everything is so nice, so यह है पूरा का पूरा हमारा चाप्टर कुर्ग, जिसके अंदर लुकेश, अबरोल, एक बहुत सी, बहुत ही प्यारी जगा के बारे में बात कर रहे हैं, और जैसी कि मैंने कहा था, कि इस चाप्टर को इस जगा के बारे में जानने के बाद, इस कूर्ग जरूर घूम करके आएंगे वहां के कॉफी पीएंगे वहां के मसाले देखेंगे वहां के जंगलों में घूमेंगे बरमगेरी पहाड पे जाएंगे निसार गदम आजाएंगे वहां के जानवरों को देखेंगे कावेरी नदी में जाएंगे हर इक चीज करनी है सो ये सारी चीज़े जो हैं वो बहुत ही अच्छी है चाप्टर बहुत ही प्यारा है अब इस चाप्टर को एक्जाम्स के लिए आप लोगों को दुबारा से एक बारी क्या करना है इसका रिविजन करते रहना है तो इस पूरी विडियो के अंदर मैंने आपको पूरा का दे दिया एक टूर तो यहां पर मज़ा आचुका है हम लोग खूर्ग भी घूम चुके हैं ठीके बिटा तो इसको रिवाइस करते रहिएगा इसको अच्छे से प्राक्टिस करते रहिएगा और अगले लेक्टर में हम लोग घूमने जा रहे हैं कहीं और सो तयार रहना अपनी अगली ट्रिप के लिए मैं मिलूंगे आप लोगों से आपकी अगली क्लास में जहां पर हम एक दूसरी ट्रिप पर जाएंगे तो तब ते के लिए बचे बाइबाई ठेक के रहन थांकियो सो माच